Hello friends, welcome to my YouTube channel Techie Ajeet. Friends, आज की इस वीडियो में हम kotak league RuPay credit card की अप्लाई Process और वीडियो Vkyc Process के बारे में जानेंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। kotak league RuPay credit card आपको lifetimefreecreditcard के रूप में मिलेगा। इसके लिए आपको कोई भी ज्वाइनिंग फीस और एनुअल चार्ज नहीं देना होगा और साथ ही इस credit card के लिए आपको कोई भी इनकम डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं करना होगा। इस credit card को अप्लाई करने के लिए आपको कोटक बैंक की वेबसाइट पर जाना होगा। वहाँ पे kotak league RuPay credit card का ऑप्शन मिल जाएगा, आप जिसके थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा इसका डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, उस पर क्लिक करके भी आप अप्लाई कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। कार्ड अप्लाई करने के लिए आपको गेट योर कार्ड नाउ पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। इसके बाद आपको दो चेकबॉक्स मिलेंगे, उन पे आपको टिक करना है। उसके बाद गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पे अपनी कुछ डिटेल्स फिल करनी होगी। सबसे पहले आपको पैन नंबर एंटर करना है, उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, उसके बाद ईमेल एड्रेस एंटर करना है, उसके बाद आपको जेंडर चूज करना है। डिटेल्स फिल करने के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। ऊपर आपको नेम ऑन द कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, उसमें अपना नाम फिल करना है। नीचे आपको मदर्स नेम फिल करना है, उसके नीचे आपको फादर्स नेम फिल करना है। उसके बाद आपको अपना मैरिटल स्टेटस चूज करना है। ये सब करने के बाद आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अपना वर्किंग स्टेटस चूज करना है, आप सैलरीड है, सेल्फ एम्प्लॉयड है। इसके बाद आपको ऑफिशियल ईमेल एड्रेस फिल करना है, इसमें आप अपना ईमेल एड्रेस फिल कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपना कंपनी नेम फिल करना होगा। इसके बाद आपको अपनी मंथली इनकम सेलेक्ट करनी होगी। इस रेंज में से आप अपनी मंथली इनकम सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन में आपको नो कर देना है। इसके बाद आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। अगर आपके सिविल में आपके एड्रेस अपडेटेड हैं तो यहाँ पे आपको कुछ एड्रेस मिलेंगे जिनमें से आपको अपना करंट एड्रेस चूज करना है। अगर आपके सिविल में एड्रेस अपडेट नहीं है तो आपको यहाँ पे ऐड का ऑप्शन मिल जाएगा, जिससे आप अपना न्यू एड्रेस अपडेट कर सकते हैं। एड्रेस सेलेक्ट करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। आपके credit card का एप्लीकेशन यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे आपको एड्रेस चूज करना है जहाँ पे आपको अपने credit card की डिलीवरी चाहिए। अगर आपको होम एड्रेस पे चाहिए तो वो चूज कर सकते हैं और अगर आपको ऑफिस एड्रेस पे चाहिए तो वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। एड्रेस चूज करने के बाद आपको कंप्लीट Vkyc पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे डिवाइस लोकेशन को अलाउ करना है। यहाँ पे आपको दो चेकबॉक्स मिलेंगे, उन पे आपको टिक करना है। उसके बाद आपको I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर एंटर करना है।
आधार नंबर एंटर करने के बाद आपको I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। वीडियो Vkyc स्टार्ट करने के लिए आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको येस बिगिन वीडियो Vkyc वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको Vkyc एजेंट से कनेक्ट किया जाएगा। आपको यहाँ पे कैमरा और माइक्रोफोन की परमिशंस को अलाउ करना है। Vkyc एजेंट आपसे आपकी कुछ पर्सनल डिटेल्स को कंफर्म करेंगे। उसके बाद आपकी सेल्फी लेंगे और आपके जो पैन कार्ड है उसकी फ़ोटो ली जाएगी। उसके बाद आपकी Vkyc कंप्लीट हो जाएगी।
I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.